Hello my beautiful souls, welcome back to my channel Tarot with shivi 888। Guys, reading को स्टार्ट करने से पहले लाइक बटन को प्रेस कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। गाइस, ये एक जनरल रीडिंग है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, तो आप इस रीडिंग को पॉजिटिव वे में लीजिएगा। जितना आपसे रेजोनेट हो उसे रखिए, बाकी को इग्नोर कीजिए। और गाइज, ये एक Timeless reading है तो जब भी आप इस रीडिंग तक पहुंचेंगे तभी आपसे रेजोनेट करेगी। और ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइन के लिए, तो आपका जो भी ज़ोडिएक साइन हो ये रीडिंग आपसे मैच जरूर करेगी। गाइज, आज हम रीडिंग करने वाले हैं अगले कुछ घंटों में आपके साथ Achanak Kya Ho Sakta Hai, ठीक है, क्या हो सकता है सरप्राइज आपके लिए अगले कुछ भी कुछ घंटों में, ठीक है। प्लीज एंजल्स बताइए मेरे व्यूअर्स की लाइफ में अगले कुछ घंटों में क्या हो सकता है। Devil, eight of swords, ten of cups, queen of cups, four of swords, page of pentacles, death, okay, page of wands, eight of cups, seven of pentacles, ace of cups and five of wands, और यहां से है लवर्स। ओके, चलिए क्या निकल कर आया है देखते हैं अगले कुछ घंटों में क्या हो सकता है। अगले कुछ घंटों में गाइस आपकी लाइफ में आ, आपकी लाइफ में डेविल की डेथ हो सकती है। अगले कुछ घंटों में आपकी लाइफ में डेविल की डेथ हो सकती है, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। आपकी लाइफ में जो भी डेविल है, जो भी नेगेटिव एनर्जीज हैं, उनकी डेथ होते हुए मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। आपके कोई एडिक्शंस हैं, आपकी कोई बैड हैबिट्स हैं, आपकी कोई लाइफ में नेगेटिव लोग हैं, नेगेटिविटी है, नेगेटिविटी के अराउंड अगर आप रहते हो, उन सारी चीजों की डेथ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही अगले कुछ घंटों में, ठीक है गाइस।
दूसरा गाइज, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है किसी चीज में आप काफी ज्यादा बंधे हुए हो, ठीक है। आप गाइज अगर इस, इसको ध्यान से देखें तो ये जो भी पर्सन है वो काफी ज्यादा बंधा हुआ है एट सॉर्ड्स के बीच में, ठीक है। तो आप काफी ज्यादा बंधे हुए मुझे दिखाई दे रहे हो एट सॉर्ड्स के बीच में, ठीक है। आप चाहो तो अपनी पट्टी खोलकर अपने आप को छुड़ाकर यहाँ से भाग सकते हो, लेकिन आप ऐसा कर नहीं रहे हो। सो आपको बेसिकली जरूरत है ये देखने की कि आप ऐसा क्यों नहीं कर पा रहे, ठीक है। लेकिन मुझे यहाँ पर ऐसा दिखाई दे रहा है कि आप अपने आप को ना पहले की तरह फ्री कर रहे हो। पहले की तरह जो आपके बच्चों जैसा नेचर था, आपका चाइल्ड, चाइल्डिश जो नेचर था, ठीक है, आप इस समय पर काफी अपने आप को बंधा हुआ देख रहे हो। लेकिन आ, मुझे ऐसा लग रहा है अगले कुछ घंटों में आप इन सारी चीजों से अपने आप को फ्री करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हो, ठीक है। आप अब और ये इतनी बंधी हुई सिचुएशन को अपनी लाइफ में नहीं रखना चाहते और बेसिकली आप मुझे अपने आप को फ्री करते हुए दिखाई दे रहे हो। आप मुझे पेज की एनर्जी, एनर्जी में दिखाई दे रहे हो, ठीक है गाइस। उसके बाद गाइस मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है, अगर टेन ऑफ कप्स की मैं बात करूं, अगर आप लंबे टाइम से चाह रहे थे कि आपकी लाइफ में, ठीक है, खुशियां आए, ठीक है, आपकी शादी हो, अगर आप शादी को मैनिफेस्ट कर रहे थे बहुत लंबे टाइम से, ठीक है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आप की लाइफ में आपकी शादी फिक्स हो सकती है, या फिर अगर आप लोग ऑलरेडी मैरिड हैं और कोई पर्सन है जो जिससे भी आप मैरिड हो वो आपसे मूव ऑन करके चला गया है, तो मुझे ऐसा लगता है कि वो कुछ घंटों में आपके पास वापस आ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर चांसेस है कि आपकी मैरिड लाइफ अच्छी हो जाए अगर आप ऑलरेडी मैरिड हो। अगर आप मैरिड नहीं हो, अगर आप मैरिज करना चाहते हो किसी पर्सन के साथ जिसने आपके साथ मूव ऑन कर लिया था, तो हो सकता है कि वो पर्सन आपकी लाइफ में आ जाए, ठीक है, उससे आपको शादी की कमिटमेंट मिल जाए, ये भी हो सकता है अगले कुछ घंटों में, ठीक है। इसके अलावा गाइज यहाँ पर बहुत लंबे समय से मैं आपको देख रही हूँ कि आप किसी का वेट कर रहे हो जिससे आप काफी ज्यादा you know जिसके लिए आप ये कप लिए हुए और जिसके लिए आपके मन में काफी सारे इमोशंस हैं, बहुत सारी फीलिंग्स हैं एंड बहुत सारा प्यार है, ठीक है। और उसके उसके इंतजार में मुझे आप बहुत लंबे समय से दिखाई दे रहे हो। सो ऐसा लगता है गाइस कि कोई ऐसा पर्सन है जो आपकी तरफ ये कप जो आपके हाथ में है वो दे रहा है, यानी ऑफर कर रहा है, ठीक है। तो अगर आप किसी से चाह रहे थे जिससे आप बहुत ज्यादा प्यार करते थे, अगर आप चाह रहे थे कि वो आपकी लाइफ में, ठीक है, आए, आपका जो भी डिवाइन काउंटर पार्ट है वो आपकी लाइफ में आए, आपको अनकंडीशनल लव ऑफर करे, ठीक है, आपको आपके डिवाइन काउंटर पार्ट का लव मिले, तो ये भी मुझे अगले कुछ घंटों में होते हुए यहाँ पर दिखाई दे रहा है जिसका आप बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, ठीक है गाइस। तो ये भी मुझे अगले कुछ घंटों में होते हुए दिखाई दे रहा है।
ठीक है। और इसके अलावा गाइज यहाँ पर निकल कर आया है फोर ऑफ सोर्ड्स, ठीक है। तो ये दिखा रहा है गाइज कि आप लोग में से काफी सारे लोग टोटली सरेंडर हैं इस समय और ये अपने हिसाब से अपनी लाइफ में कोई भी चीज नहीं कर रहे हैं। अब आप लोगों ने ऐसा सोच लिया भगवान के सामने हाथ जोड़ के कि ठीक है अभी वही होगा जो ईश्वर चाहेंगे, गॉड चाहेंगे, और आपने अपनी सारी चीजों को खुद से, मतलब सबको, सब जगह से आपने खुद को डिस्कनेक्ट कर लिया और आपने सिर्फ डिवाइन पर फेथ बना रखा है और आप इस समय सिर्फ और सिर्फ डिवोटी हो, एक सच्चे डिवोटी हो और आप सिर्फ ये कह रहे हो कि जो डिवाइन चाहेंगे वही मेरे लिए बेस्ट होगा, ठीक है। ऐसा भी मुझे कुछ घंटों में दिखाई दे रहा है कि कुछ लोग ऐसा करने वाले हैं जो अभी तक नहीं करे हैं। फाइव ऑफ वैंड्स दिखा रहे हैं कि हो सकता है गाइस कि आपकी कामों में कोई ऑब्स्टिकल क्रिएट करने की कोशिश करे, कुछ लोग आपको डीमीन करने की कोशिश करें, आपको परेशान करने की कोशिश करें, आपको, आप पे कमेंट्स करें या आपको you know negativity में ढकेलने की कोशिश करें। ऐसे लोगों से आपको दूर रहना है। अगर किसी के साथ आपकी बाय चांस लड़ाई हो जाती है, आर्ग्यूमेंट्स हो जाती हैं, सो आपको आर्ग्यूमेंट्स को अवॉइड करने की जरूरत है। देखिए मैंने आपसे थोड़ी देर पहले बोला था कि आप सरेंडर कर दीजिए। अगर कोई इंसान आपको परेशान कर रहा है तो सीधे भगवान का नाम लीजिए, ईश्वर का नाम लीजिए कि बचा लीजिए, ठीक है। इसके अलावा अगर कोई आपको नीचे गिराने की कोशिश करता है तो आप इग्नोर करिए। इस समय पर आपको रिएक्ट करने की जरूरत नहीं है गाइस। अगले कुछ घंटों में हो सकता है ऐसे लोग आपको मिले जो आपको इस तरीके से परेशान करने की कोशिश करें। ऐसे लोगों को सिंपली इग्नोर कर दीजिएगा गाइस, ठीक है। आप अपनी लाइफ में ये देखिए कि आपको कहाँ खुशी मिल रही है और आपको वहीं जाना है और आपको वही करना है। आपको किसी के हिसाब से कोई काम नहीं करना है। इसके अलावा मुझे यहाँ पर पेज ऑफ पेंटिकल्स दिखा रहा है। सो पेज ऑफ पेंटिकल्स कोई अपॉर्चुनिटी करियर में आपकी तरफ आ सकती है अगले कुछ घंटे में, ठीक है। ये आपकी लाइफ में मुझे दिखाई दे रहा है। और जिनसे भी आप प्यार करते हो गाइस, जिनके साथ भी आप अनकंडीशनल लव में हो, वो पर्सन मुझे आपकी तरफ लौटते हुए दिखाई दे रहे हैं। वो आपको एक न्यू बिगनिंग ऑफर करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और अगर आप सिंगल हो गाइस, ठीक है, और आप किसी नए को चाहते हो, आप अपने एक्स को चाहते ही नहीं हो, आप नहीं चाहते, आपको ऐसा लगता है कि उसको याद करके या उसके बारे में सोचकर आपको ऐसा लगता है कि ये इंसान चीटर था, चीटिंग करके गया है, इस तरीके की फीलिंग थॉट्स अगर आपके मन में आते हैं तो फिर आप किसी न्यू पर्सन को मैनिफेस्ट करिए। और अगर आप किसी न्यू को मैनिफेस्ट कर रहे हैं तो वो भी जो एंट्री लेगा वो आपका डिवाइन काउंटर पार्ट ही होगा जो यहाँ पर आपको लव ऑफर कर रहा है। सो, अगर कुछ अच्छा आप खो सकते हो तो कुछ बेहतर आप पा भी सकते हो। इस चीज पर हमेशा बिलीव कीजिएगा, ठीक है। जब डिवाइन हमारे कोई भी हाथ खाली करते हैं, जैसे आपके इस हाथ में कोई लड्डू था और डिवाइन ने वो लड्डू आपसे ले लिया, ठीक है, तो वो कहीं ना कहीं अभी हाथ आप ऐसे बंद किए हुए थे, अब आपने ये खोल दिया क्योंकि लड्डू तो चला गया ना, तो आपने खोल दिया। अब जब ये हाथ खोल दिया ना गाइस, तो अब इस हाथ पे कुछ नया आएगा और उस छोटे से लड्डू से बड़े हो सकता है कोई बड़ा लड्डू आए, ठीक है। तो हमेशा लाइफ में पॉजिटिव रहना चाहिए। आपको नहीं पता कि लाइफ कब टर्न हो जाए, कब कौन इतने सारे एग्जाम्पल हैं इस दुनिया में, सड़क से उठ के लोग आज महलों में बैठे हैं। सो लाइफ किसी भी समय चेंज हो सकती है, ठीक है। जो आप कर सकते हो वो कोई नहीं सक-, कर सकता। मतलब आपने ना खुद को बहुत ज़्यादा कमज़ोर मान रखा है। अगर आपको लगता है कि आप हर चीज़ के लिए किसी और पर डिपेंड हो तो आपने अपने आप को बहुत ज़्यादा कमज़ोर मान रखा है, क्योंकि जो आप कर सकते हो दुनिया में वो कोई और नहीं कर सकता, ठीक है। सो अपनी स्ट्रेंथ को पहचानना सबसे बड़ी बात है, ठीक है। अपनी कमियों से और अपनी अच्छाइयों से रूबरू होना सबसे ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि इन, ये दुनिया में इंसान दूसरों को ही देखता है, दूसरों पर ही जज, जज दूसरों को ही जज करता है, हमेशा दूसरों में ही लगा रहता है। लेकिन जो इंसान खुद के अंदर झांकता है, चाहे अच्छाई हो उसके हाथ चाहे बुराई, ठीक है, वो बहुत आगे जाता है। ये मैं देख पा रही हूँ। और डेविल की डेथ मुझे सबसे अच्छा लगा गाइस। ये दोनों कार्ड मुझे इसलिए सबसे अच्छे लगे क्योंकि आपकी लाइफ में ज़रूरत है कि आप नेगेटिविटी को रिलीज कर दें, उसका पूरा अंत कर दें, डेथ कर दें और न्यू बिगनिंग करें, ठीक है। आप चाहे कोई भी एनर्जीज हो नेगेटिव आपके अराउंड, लोग हों, आपकी ही हैबिट्स हों, एडिक्शंस हो, सबको रिलीज कर दीजिए, ठीक है। स्पेस बनाइए। अगर आपकी लाइफ में आपने पहले से ही कूड़ा करकट इकट्ठा करके रखा हुआ है तो अच्छी चीजें कैसे आएंगी, वो तो आकर लौट जाएंगी ना। पहले जो बेकार आपकी लाइफ में फालतू है उसको बाहर करिए, रिलीज कीजिए। जब आप उसको रिलीज करेंगे तब तो नए के लिए स्पेस बनेगा गाइस। सो आपको बेसिकली यहाँ नए के लिए स्पेस बनाना है। और पेज की एनर्जी में आ जाइए, पेज की एनर्जी सही रहती है, थोड़ा सा चाइल्डिश नेचर, थोड़ा सा अच्छा बिहेवियर, ठीक है। ज़्यादा सोचना, ओवर थिंकिंग करना और ज़रूरत से ज़्यादा बड़े बन के रहना भी सही नहीं रहता है, ठीक है। यहाँ से देखते हैं क्या निकलता है। वेटिंग गेम। और अगले कुछ घंटों में क्या हो सकता है। डेथ का कार्ड दोबारा निकल कर आया है। Fulfilment of wishes, intuition, love begins, ace of cups भी दोबारा निकल कर आया है। Okay, emperor, memories of love, third eye chakra, Patience and firm foundation, victory and success. Bottom से है लाइट, ट्रम्फ भी है, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे क्या दिखाई दे रहा है गाइस कि आपकी लाइफ में, ठीक है, आपकी लाइफ में अ, अगले कुछ घंटों में ऐसा भी हो सकता है गाइस कि आप की कोई विश पूरी हो जाए। यहाँ पर नाइन ऑफ कप्स निकल कर आया है, फुलफिलमेंट ऑफ विशेस को दिखा रहा है। सो ऐसा हो सकता है कि आपकी कोई विश पूरी हो जाए जो आप विश कर रहे हो काफी लंबे समय से। और ये विश मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि आपकी लव लाइफ में आपकी न्यू बिगनिंग हो जाए, आप जिसके साथ भी प्यार करते हो, क्योंकि ये दोनों कार्ड नीचे से ही निकल कर आए हैं, ठीक है। इसके अलावा गाइस आप लोग अगर अपनी लाइफ में एक एम्परर बनना चाहते हो, ठीक है, अगला अगर आप लोग अपनी लाइफ में एक बहुत अच्छी पावर पोजीशन को हासिल करना चाहते हो तो आप उस चीज के लिए मेहनत कर सकते हैं। यहाँ पर वेटिंग गेम निकल कर आया है, यानी कि यहाँ पर हल्का सा वेट आपको करना पड़ेगा, लेकिन आप आने वाले समय में इस पोजीशन को अचीव कर लेंगे, आप एम्परर की एनर्जी में रूल करेंगे, ठीक है। ये यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि अगर आप चाहें तो इस चीज की नींव आप रख सकते हैं अगले कुछ घंटों में, ठीक है। तो कुछ लोग मुझे यहाँ पर ऐसा करते हुए दिखाई दे रहे हैं और आने वाले टाइम में अगर वो अभी इस चीज के लिए प्रिपरेशन करते हैं तो थोड़ा वेट है, लेकिन आप डेफिनेटली इसको अचीव करेंगे। उसके अलावा मुझे ट्रांसफॉर्मेशन में भी दिखाई दे रहे हैं काफी सारे लोग अगले कुछ समय में, ठीक है। ट्रांसफॉर्मेशन आपकी लाइफ में आ सकता है या फिर चल ही रहा है। बहुत सारे लोग मुझे पास्ट की बातों में खोए हुए भी दिखाई देते हैं, ठीक है। काफी सारे लोग कुछ घंटों में उस पर्सन को मिस कर सकते हैं जिसके साथ उन्होंने पास्ट में काफी सारी मेमोरीज बनाई हैं, अपनी लव मेमोरीज बनाई हैं, ठीक है। और गाइस आप लोग मुझे आ, कुछ घंटों में, अगले कुछ घंटों में आपका थर्ड आई चक्रा ओपन होते हुए भी मुझे दिखाई दे रहा है। आपको रियलिटी समझ में आने लगेगी अपनी लाइफ की कि आपकी लाइफ की रियलिटी क्या है, आपके साथ चीजें क्यों होती हैं, या फिर आप को क्या करना चाहिए, या फिर आगे क्या होने वाला है, इस तरीके के आंसर्स आपको मिलने लगेंगे, ठीक है। ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। उसके बाद अगले कुछ घंटों में गाइस मुझे आपके इंट्यूशंस काफी ज्यादा स्ट्रांग होते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। आप इंट्यूटिवली इतने स्ट्रांग हो जाओगे, आपको ऑटोमेटिक चैनलिंग होने लगेगी, आपको ऑटोमेटिक चैनलिंग होने लगेगी कि आपको आ, क्या करना है, ठीक है, आगे क्या होने वाला है, किस मतलब आप किसी पर्सन से सामने बात करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये पर्सन आपके बारे में क्या सोच रहा है। इस तरीके के इंट्यूशंस आपके बढ़ते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। इंट्यूशन बेसिकली आपके स्ट्रांग हो रहे हैं। थोड़ा इंट्यूशन की सुनने की कोशिश किया, किया कीजिए, क्योंकि इंट्यूशन जो है ना वो आपको बिल्कुल रियलिटी बताते हैं कि क्या होने वाला है, ठीक है। ये आपको पहले ही गाइड कर देते हैं, इसलिए हमेशा अपने इंट्यूशन को फॉलो करने की कोशिश किया कीजिए। पेशेंस का कार्ड है, ठीक है। कुछ लोगों को ये कहा जा रहा है यहाँ पर कि थोड़ा धैर्य बनाइए। अगर आप किसी चीज का रिजल्ट पर फोकस कर रहे हैं, किसी चीज का रिजल्ट चाहते हैं, चाहे वो पार्टनर के लौटने का हो या करियर का हो, ठीक है, और आपसे पेशेंस नहीं बनाया जा रहा है, तो आपसे कहा जा रहा है कि आपके हाथ में सिर्फ कर्म है। आप रिजल्ट को टारगेट नहीं कर सकते। अगर आप रिजल्ट को टारगेट करेंगे तो आप अपना काम अच्छे से नहीं करेंगे। आपको जरूरत है अपना काम अच्छे से करने की। रिजल्ट छोड़िए आप डिवाइन के ऊपर, इसलिए पेशेंस रखिए, ठीक है गाइस। उसके अलावा आप अपनी लाइफ का फाउंडेशन मजबूत बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो आपको ये चीज समझ में आ गई कि लाइफ आपकी है, आप किसी के ऊपर डिपेंड नहीं रह सकते। अगर आपको कुछ चाहिए तो आपको खुद से मेहनत करनी पड़ेगी, खुद से ही कमाना होगा, खुद का ही ख्याल रखना होगा, खुद की ही लाइफ को बेस्ट बनाना होगा, ठीक है। और विक्ट्री सक्सेस, किसी चीज में आपको विक्ट्री दिखते हुए भी, मिलते हुए भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। हो सकता है शादी, हो सकता है किसी गवर्नमेंट जॉब अगर आप चाह रहे हो, कोई विश भी यहाँ पर कार्ड आया विश फुलफिलमेंट का, तो ये रिलेटेड टू करियर भी हो सकता है, रिलेटेड टू लव लाइफ भी हो सकता है। आपकी लाइफ में लाइट आ रही है गाइस, रोशनी आ रही है आपकी लाइफ में, कोई आपकी तरफ रिटर्न आ रहा है और आपके साथ न्यू बिगिनिंग कर रहा है। ये कार्ड नीचे से भी आए थे गाइस कि हो सकता है कोई डिवाइन काउंटर पार्ट आपके लौट आए, आपको कमिटमेंट दे दें। ये भी यहाँ पर पॉसिबल, बहुत लोग को शादी की कमिटमेंट भी मिल सकती है। तो अगर ये चीज़ आपके साथ रेजोनेट करती है तो मुझे ज़रूर बताइएगा, क्योंकि इस चीज़ का मुझे भी इंतज़ार रहता है रीयूनियन का आप लोगों के, ठीक है, क्योंकि आप लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान रहते हो इस चीज़ की वजह से। एंजल की गाइडेंस देखिए, रीडिंग को करते हैं स्टॉप। और क्या हो सकता है, डिवाइन क्या बताएंगे। Your commitment is being tested. तो डिवाइन तो आपसे सिर्फ इतना कहते हैं कि आपके टेस्ट चल रहे हैं, आप अपने टेस्ट दे रहे हैं इस टाइम, जो भी हार्डशिप आपकी लाइफ में आ रही है, ठीक है। सो हो सकता है अगले आ, कुछ घंटों में भी डिवाइन आपके टेस्ट लें यहाँ पर। Confidence is your key to success. अगर आप सक्सेस पाना चाहते हैं तो सबसे पहले सेल्फ कॉन्फिडेंस को बिल्ड करिए। गाइस देखिए तीनों डेक से सेम कार्ड निकल कर है, expect powerful change. First deck से आया है ट्रांसफॉर्मेशन, सेकंड कार्ड से सेकंड डेक से आया है ट्रांसफॉर्मेशन, थर्ड डेक से आया एक्सपेक्ट पावरफुल चेंज। मतलब आपकी लाइफ में चेंज आ रहा है गाइस, बहुत बिग बड़ा चेंज आ रहा है, ठीक है। रेडी रहिए इस चेंज के लिए। You and your loved ones are safe. अगर आपको प्रॉब्लम है, अगर आपको लगता है कि सब चीजें आपसे दूर जा रही हैं, कोई आपसे प्यार नहीं करता, कोई आपका अच्छा नहीं सोचता, तो आपसे कहा जा रहा है you and your loved ones are safe. जिनसे भी आप प्यार करते हैं, जो आपसे प्यार करते हैं, वो सब सेफ हैं, आपका लव सेफ है। Nothing will come of the situation. So ये कार्ड यहाँ पर ये बता रहा है कि अगर आप प्रॉब्लम को क्रिएट करते हैं अपने माइंड में, एक ऐसी प्रॉब्लम बनाते हैं, एक ऐसा पहाड़ इकट्ठा करते हैं, पहाड़ बनाने की कोशिश करते हैं जो है ही नहीं, तो आप वो चीज मैनिफेस्ट कर लेंगे जो कभी होना ही नहीं है। इसीलिए रिलैक्स रहिए। अगर आपको सिचुएशन समझ में नहीं आ रही तो सिंपली सरेंडर कर दीजिए गाइस। देने वाले तो ऊपर बैठे हैं, वो अपने हिसाब से देख लेंगे।
It's time to release negativity. Negativity को रिलीज कर दीजिए। जो मैं बोल रही थी ना, उसका अगले में आंसर दे ही दिया। अगर आप चाहते हैं कि आपकी लाइफ चेंज हो, अगर आप चाहते हैं आपकी लाइफ बेस्ट हो, तो आपको नेगेटिविटी को अपनी लाइफ से टोटली रिलीज करना पड़ेगा, वरना आपकी सिचुएशन चेंज नहीं होगी गाइस, ठीक है, वरना आपकी सिचुएशन चेंज नहीं होगी। And work through your fears. बहुत सारी चीज़ों का अगर डर है, देखिए यहाँ से भी नाइन ऑफ वेंट्स निकल कर आए थे। अगर आपको बहुत सारी चीज़ों का डर है तो आपको ज़रूरत है डर पर काम करने की, आपको ज़रूरत है समझने की कि जो भी होता है अच्छी के लिए होता है, डिवाइन की मर्जी से होता है। बिलीव इन द इम्पॉसिबल, ठीक है, इम्पॉसिबल में बिलीव करिए और डिवाइन पर विश्वास रखिए। जो डिवाइन से विश्वास रखते हैं फिर वो डरते नहीं हैं, ठीक है। फिर अगर वो डरेंगे तो फिर वो साबित कर देंगे कि हम भरोसा नहीं करते, ठीक है। आप तो इम्पॉसिबल में बिलीव करिए और सारी टेंशन से एकदम फ्री हो जाइए, रिलैक्स, मस्त मूवी देखिए, चिल रहिए, वेब सीरीज देखिए, ठीक है, और अपनी लाइफ को मतलब मेडिटेशन करिए, रिलैक्स रखना है बॉडी माइंड सोल को, अच्छा जीना है, अच्छा खाना है, ठीक है, और लाइफ को एंजॉय करना है, ठीक है। उसके लिए कुछ भी करना पड़े, अपने पीस ऑफ माइंड को हर्ट नहीं करने का, इस लाइफ को ना अपनी लाइफ का वो बना लीजिए, क्या कहते हैं, अफर्मेशन बना लीजिए, ठीक है। तो गाइज ये है आपकी रीडिंग। आई होप आपको ये रीडिंग पसंद आई हो। अगर आपको रीडिंग पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए एंड थैंक यू गाइज।